कि के निसी डॉक्टर मदल्ब बचने के चांस नहीं है ऐसे कह रहे थैं कि कोई पका पता नहीं है हम अपना ट्रीट्मेंट आलाज करेंगे पर बचने का कोई चांस नहीं है क्योंकि जो प्रॉब्लम है जो निफेक्शन है रेशे की वो बहुत उपर जा चुकी है पुरे सिर में फैल चुकी है कुछ भी हो सकता है फिर आप डर रहे थे कि घर में शादी रखी है अगर निने कुछ हो गया तो फिर हम क्या करेंगे हालेलुया इस इस्टर का नाम दर्बीर कौरे और और जिमान बिनके रहने वाले अपने हाग को खड़ा करो और जिनके गवाही है ठीक है और जिमान बिनके रहने वाले हैं और इस बहन की गवाही जे अर इनके हैस्टर ने बताए ऑए कि जा बता रहे इकी आज data ह vortex लिए पहले इनके सिर में दर्द रहधी थी और जिसके कारण जे बहुत ही परेशान थे और जो बता रहे हैं कि बाद में जो इनके जब जैसे जो डॉक्टर से मैडिसन ले रहे थे तो इनको फर्क नहीं पड़ा था क्योंकि जो दर्द थी इनके जो मुह के अंदर दोनों साइड लेफ्ट और राइट साइड दांतों में दर्द थी बहुत जादा इनकी दाड़ों में भी दर्द रह दी थी वही दर्द इनके सिटक जाती थी जिसके कारण जो बहुत परेशान हो चुके थे और बता रहे कि इन्होंने अपने गाउं में तीन डॉक्टर अलग लग बदल लिये थे जिससे जे मैडिसन ले रहे थे पर इन्हें दर्द का कोई भी फर्क नहीं पढ़ दा था जहां तक कि जो भी खाना तक नहीं खा सकते थे इतनी जादा इनकी बाड़ी में फिर वीक्नस आगी थी क्योंकि दर्द के कान इनके मुह में खाना नहीं खा सकते थे मुह के अंदर भी दर्द होती थी और जिसके कारण जी छोब उन्होंने अक्सरा किया तो probability बताया कि आपके मुग के जटाव दाड़ों में ऐसे रेशा ए जो की इतना जादा गटता दर्शा ब мехकिए कि मोगे सिर्क शिर्थ पहुंच रहा है जिसके कार्नस आप के सिर्की जो तर्द वह सई तक पहुंच रहा है कि पहुंच गया था इनको माइक दो इनकी है अब आप दाओं उनको क्या बताए अब जो जो जब आपने डॉक्टर नों दिखाया तो तुसी दसिया उन्हें डॉक्टर ने दसिया कि ए जो रेशा या दाड़ान तो किते चले गया है सिर्च चला गया ना सिर्विच चले गया और जानकारण की हाँ ठीक है आम बताओं आगे और जैसी वह फिर वह अक्सरा जब इन्होंने फिर बड़े हॉस्पिटल में दिखाया तो उन्होंने बताया था कि रेशा बहुत जादा इन्फेक्शन है जो कि सिर्प तक पहुंच ग रहा गए थे और जिक ब्रदर जी काफी परेशान होगे थे कि ऐसे घर में शादी का महाल और सब को मनें से इन्विटेशन भी दे दिया सुनिहां भी दिया है अभी घर के बहुत सारे ऐसे काम रहते हैं बहुत सारी त्यारी भी करनी आगर इन्हें कुछ हो गया ऐसे इसे बचने के चांस नहीं है ऐसे कह रहे थी कि कोई पका पता नहीं है हम अपने ट्रीटमेंट अलास करेंगी और बचने हैं का कोई में जो इंफेक्शन है रेशे की वह बहुत उपर जा चुकी है पुरे सिर में फैल चुकी है अगर निने कुछ हो गया तो फिर हम क्या करेंगे उसमें मतलब काफी हलात आपके उपर बना था ठीक है आगे बताओं फिर क्या गागे अरजे बता रहे और जी पता रहें कि प्रल कॉप्रेशन ने करना शुरू किया ऐसे इसीरे गला य। कुम क्ला कॉष उपड़ोंữ कोई य। темперाों इसाथ मिल्माएं जा ऑर टीम के पूरे टीम और करेंश्यक्के दाश क्षिए चर्च में तो जैसे उन्होंने जो जैसे इन्होंने बात की तो जैसे इनको मैसी दिया गया कि आप डरे ना आप डरो ना क्योंकि परमेश्य सब कुछ कर सकते बसा विश्वास करे और धन्यवाद में बने रहें क्योंकि प्रेशन बिलकुल अच्छा होगा कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी तो जैसे फिर इनको विश्वास दिया गया और भी इनका जो इनका विश्वास पूरा डॉन हो गया तो क्योंकि इन्होंने अपना इनका जो मन था वो काफी परेशान था जैसे बता रहें कि अभी कुछ भी हो सकता है डॉक्त ने तो मुझे बहुत कुछ बोल दिया है पता नहीं क्या होगा ऐसी ऐसी सोचे इनके मन में आ रहे थी पर जैसे ही पूरी टीम और परमिश्व के दास उस दिन प्रात्ना कर रहे थे तो जो बता रहे है कि वो काफी जो प्रेशन था काफी लंबे टाइम तक चलता रहा और उस समय तक जो विश्वास में बने रहे धनेवाद करते रहे तो जो प्रेशन था वो पूरा सक्सेसफुल रहा कोई प्राब्लम नहीं आई ना तो इनकी आखों की रोश्टी में कोई प्राब्लम आई ना ही कोई प्रालाइस का टैक आया जो कि डॉक्टर ने उस समय बोला था कि जो इनकी गर्दन और इनकी बैक पेन रीर की हड़ी तक से स बरदर जी बता रहे कि उस समय जी उनकी कोई वीडियो कोई पिक नहीं ले पाए पर जैसे इनको आईसी जो से बाहर मशिवट किया गया रूम में तो उस समय के यह वीडियो को देखेंगे तो जे बिलकुल उस समय इनका अपरेशन हो गया था बिलकुल नॉर्मल परजिशन में थे और जैसे जैसे फिर वाट में रहे आसे हॉस्पिटल में जैसे रूम में इनको शिफ्ट कर दिया और पर बेश्व ने इनको पूरी तरह से इस प्रॉब्लम से सही कर दिया और पर और आज बता रहें कि जैसे जो इनकी बेटे की मैरीज रखी थी उसमें भी शामिलों इन्होंने अपने बेटे की अच्छे से मैरीज की कोई प्रॉब्लम नहीं आई और आज जिस इस्टर वजे बाई बहुत खुशे की पर मेश्व ने आज इसको भी संबाल कर रखा और ज हम सब जोर से अपने हाथ लुटाते पर पेश्व की तारीफ करेंगे जोर से उठाएं जोर से उस खुदा की अपने आथों को अगर तारीफ करेंगे यह नॉर्मल गवाही भी बड़ा चमतकार यो खुदाने किया है हमें कितने शांस क्यातिक है हमारा परमेश्व जीवत है हां जिनके घर में शादी रखी है 20 दिन के बाद शादी है और 20 दिन पहले यह प्रॉब्लम आ गई क्या गी है कितना क्रिटिकल केस था कितना सीरियस था पर वो सच्चा परमेश्व है उसे लव करना उसे प्यार करना मैं पाई जी तनू कह रहे हैं माइक दो इनन जुदा वच्छन केंदा यहां उदी आज्याकारी करना जीवन सस्ता नहीं है ठीक है क्योंकि जीवन वो परमेश्व है देता है मेडिकल साइंस बुरी नहीं है पर कई बार उससे भी क्या नहीं होता अगर परमिश्वन ने देया जीवन दिया है आपके घर में सारी खुशियां दी यह दिया अगर कुछ हो जाता तो सोचो यहां मतलब कैसा महाल बन जाता तो फिर इसलिए मैं यह आँ बात आपको यह खुदा की हजूरी में क्यों बोर रहा हूं कि उसे प्यार करना कोई पाप मत करना जो वचन कहता उसकी सारी आख्यों को मानना क्योंकि वो यह की परमिश्य है उसी के पेशे चलना उसका जो वचन कहता उसमें हमेशा खड़े रहना ठीक है और खुदा की हजूरी को मिस कभी बात करना ठीक है जो रहती कमजोरी भी है थोड़ी बहुत वह भी पूरी तरह से क्या हो जाएगी ठीक है तो आज तो शादी भी हो गई खुश है आपके चेहरे से लग रहा है तारीव कर दो एक बार फिर से अगरी दाए करिदाए यहोवा अना के कम करिदाए करिदाए यहोवा